Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं AAHPERD youth fitness test के बारे में वे सभी टॉपिक जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं बताने वाली हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो को देखने के बाद AAHPERD youth fitness test के बारे में कोई भी सवाल आपसे अछूता नहीं रहेगा। दोस्तों, यदि आप Physical Education competitive exam से related TGT, PGT, KVS, NVS and LT का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। उन सब वीडियोज को वॉच करके आप अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के डेली बेसिस पे बनाए जा रहे हैं, उस क्वेश्चंस को अटेंड करना न भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए जानते हैं आज के टॉपिक physical fitness test के अंतर्गत AAHPERD youth fitness test के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि AAHPERD का फुल फॉर्म क्या होता है। AAHPERD, AAHPERD का फुल फॉर्म होता है American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance. दोस्तों, इसको कब कब ये शब्द जुड़े इसमें, इसको याद करने का ट्रिक है उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, उन्यासी। आप कैसे याद कर सकते हैं? उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, उन्यासी, स्वास्थ्य मनोरंजन डांस एलियंस। उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, उन्यासी, स्वास्थ्य मनोरंजन डांस एलियंस। इसको आठ से दस बार आप बोलिए, याद हो जाएगा। तो इससे ट्रिक से क्या होगा दोस्तों, उन्नीस सौ सैंतीस में इसमें स्वास्थ्य यानी हेल्थ शब्द जुड़ा। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, अड़तीस में मनोरंजन यानी रिक्रिएशन शब्द जुड़ा। उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, चौहत्तर में डांस यानी, यानी डांस शब्द जुड़ा। एंड उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी में इसमें एलियंस शब्द जुड़ा। तो ये ट्रिक है आपका उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, चौहत्तर, उन्यासी, स्वास्थ्य मनोरंजन डांस एलियंस। दोस्तों, यहाँ पे एक और वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताने जा रही हूँ जो यह हंड्रेड परसेंट पूछ सकता है। नया संशोधन हुआ है दोस्तों पांच सितंबर दो हजार तेरह में। दोस्तों, इसका नाम बदल करके सेफ खेल बना दिया गया है। इसका नाम बदल करके क्या बना दिया गया है? सेफ अमेरिका हो गया है। कब? 5 सितंबर 2013 में AAHPERD youth fitness test का नाम बदल करके सेफ अमेरिका कर दिया गया है, जिसका फुल फॉर्म होता है society of health and physical education. इसका नाम कर दिया गया है दोस्तों। इस पॉइंट को आप विशेष रूप से नोट कर लीजिए। एंड दोस्तों अब जानते हैं इसको बनाया किसने और किस लिए बनाया गया। जैसा कि दोस्तों इस क्वेश्चंस को इस बार यूपी टीजीटी में भी पूछा गया था कि AAHPERD युवा फिटनेस टेस्ट क्या मापने के लिए बनाया जाता है। दोस्तों यह मोटर फिटनेस, फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत मोटर फिटनेस यानी गामा क्षमता को मापने के लिए यह AAHPERD youth fitness test उन्नीस में पोल हंसीकर के द्वारा बनाया गया। तो दोस्तों उस समय उन्नीस में जब पोल हंसीकर ने AAHPERD youth fitness test युवाओं के मोटर फिटनेस मापने के लिए बनाया तो उसमें इस समय सात टेस्ट आइटम्स थे। तो दोस्तों कौन कौन से सात टेस्ट आइटम थे? इसके अंतर्गत पहला था pull ups for boys और flex arm hang for girls, यानी Pull ups बॉयज के लिए और फ्लेक्स आर्म हैंग गर्ल्स के लिए। यह क्या मापता है दोस्तों? Arm and shoulder muscular strength and endurance, यानी जो Pull ups और फ्लेक्स आर्म हैंग है बॉयज एंड गर्ल्स के लिए, यह क्या मापता है? Arm and shoulder muscular strength and endurance, जो हमारे हाथों और कंधों की, बाह और कंधों की स्ट्रेंथ है, मांसपेशी शक्ति और सहनशीलता है, उसको मापता है। क्योंकि दोस्तों आपको ये याद करना वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के बीच में से क्वेश्चंस पूछता है। तो सात टेस्ट आइटम में से पहला है Pull ups बच्चे बॉयज के लिए, फ्लेक्स आर्म हैंग महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए। तो यह क्या मापता है? हमारे आर्म एंड शोल्डर की मस्कुलर स्ट्रेंथ एंड इंड्योरेंस को मापता है। दूसरा है स्ट्रेट नी Sit-up, यानी कि पैर एकदम सीधा करके Sit-up करना, पचास गर्ल्स के लिए, सौ बॉयज के लिए।
ये Sit-up क्या मापता है दोस्तों? इसका सीधा प्रभाव हमारे पेट की मसल्स पर पड़ता है, यानी एब्डोमिनल मसल्स पर। तो यह हमारे एब्डोमिनल मसल्स की स्ट्रेंथ एंड इंड्योरेंस यानी पेट की मांसपेशियों की शक्ति एवं सहनशीलता को मापता है। यह आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों तीसरा है शटल रन, दस गुणे चार यार्ड्स का। दोस्तों शटल रन क्या मापता है? एजिलिटी एंड स्पीड को मापता है। जैसा कि दोस्तों शटल रन आप सभी जानते होंगे कि एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, एक एंड पॉइंट होता है। एंड पॉइंट पर कोई चीज रखा होता है, उसको उठा करके पुनः स्टार्टिंग लाइन पे आना होता है। यही शटल रन होता है। इसमें खिलाड़ी की एजिलिटी एंड स्पीड मापा जाता है। नेक्स्ट है, चौथा है Standing broad jump. दोस्तों Standing broad jump जैसा कि कई बार बता चुकी हूँ पिछले वीडियोज में, यह क्या मापता है? यह एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग यानी हमारे पैरों की विस्फोटक शक्ति को मापता है, यानी एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग, पैरों की विस्फोटक शक्ति मापता है standing broad jump. And soft ball, पांचवा है soft ball throw for distance, यानी कि यह soft ball throw for distance जो है यह explosive power of arm and shoulder muscles यानी हमारे बांह की और कंधों की मांसपेशीय मसल्स यानी पावर को, यानी हमारे बांह और शोल्डर की एक्सप्लोसिव विस्फोटक शक्ति को मापता है। सॉफ्ट बॉल थ्रो क्या मापता है? हमारे बांह की विस्फोटक शक्ति को मापता है। छठवां है पचास यार्ड डैश, यानी ये पचास यार्ड जो दौड़ है, डैश है, यह क्या मापता है? स्पीड मापता है। दोस्तों स्पीड मापने का ये सर्वोत्तम विधि है पचास यार्ड डैश, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड सातवां है 600 yard run walk. 600 yard run walk दोस्तों यह लंबे समय की क्रिया होगी, इसलिए यह सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापता है, यानी कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को यह मापता है, यानी हृदय और फेफड़ों की क्षमता यानी सहनशीलता को यह मापता है 600 यार्ड रन वॉक।
एंड दोस्तों ये तो था उन्नीस में पोल हंसीकर ने युवाओं की फिजिकल फिटनेस को मापने के लिए सात टेस्ट आइटम बनाया था। एंड दोस्तों इसमें संशोधन करते हुए पुनः 1976 में पॉल हंसीकर तथा गाय जी रिफ ने इसमें कुछ परिवर्तन किया और सात टेस्ट आइटम के जगह छह टेस्ट आइटम को इसने रखा। यानी कि वर्तमान में AAHPERD youth fitness test में कुल कितने टेस्ट आइटम है? तो छह टेस्ट आइटम है। बस सब कुछ वही है, थोड़ा सा चेंज किया गया है। जो उसमें soft ball throw for distance था उसको निकाल दिया गया है।
इस प्रकार छह टेस्ट आइटम्स बचे हैं। तो इस छह टेस्ट आइटम्स में soft ball throw for distance हटा दिया गया है। तो कौन कौन से हैं? जैसे कि Pull ups फॉर बॉयज़ के लिए and flex arm hang for girls के लिए। ये क्या मापता है बता चुकी हूँ। Arm and shoulder muscular strength endurance को मापता है। दूसरा है Straight knee sit ups. तीसरा है शटल रन दस गुणे चार यार्ड या तीस फीट का। चौथा है Standing broad jump. पांचवा है पचास यार्ड डैश। छठवां है 600 yard run walk. इसमें और जोड़े गए हैं दोस्तों 600 yard run walk या वन मील रन वॉक 10 से 12 वर्ष के बच्चों के लिए, या डेढ़ मील रन वॉक तेरह या इससे ऊपर के बच्चों के लिए, या नौ मिनट रन वॉक दस से बारह ईयर्स बच्चों के लिए, या बारह मिनट रन वॉक तेरह ईयर्स या इससे ऊपर के बच्चों के लिए। यह आपका कार्डियो रिस्पिरेटरी इंडोरेंस मापता है। तो दोस्तों ये छः छः items AAHPERD youth fitness test में वर्तमान में है और इसका निर्माण किसने किया था? उन्नीस सौ अंठावन में पोल हंसिकर ने। उस समय सात आइटम्स थे। फिर उन्नीस सौ छिहत्तर में पोल हंसिकर व गाय जी रिफ ने संशोधन करके सॉफ्ट बॉल थ्रो को हटा दिया और सिर्फ छह टेस्ट आइटम बचे हैं जो ये इस प्रकार हैं। एंड दोस्तों फिर से 1980 में पॉल हंसिकर और गाय जी रिफ ने Health related physical fitness test बनाया AAHPERD ने। 1980 में AAHPERD ने health related physical fitness test बनाया। इसमें पांच टेस्ट आइटम्स रखा गया हेल्थ रिलेटेड में। वो छह आइटम जो मैंने बताया वो है motor fitness related. Health related में पांच टेस्ट आइटम्स हैं। पहला one run one minute run walk, one mile run walk या नौ मिनट रन वॉक या बारह मिनट रन वॉक टेस्ट। यह सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस यानी हृदय और फेफड़ों की क्षमता, सहनशीलता को प्रदर्शित करता है, मापता है। दूसरा है सिट एंड रीच टेस्ट। ये भी दोस्तों सिट एंड रीच टेस्ट भी इस बार यूपीटीजीटी में पूछा था कि यह क्या मापता है। तो sit and reach test flexibility of low back and hamstring muscles को मापता है। हमारे लो बैक का लचीलापन और हेमस्ट्रिंग मसल्स को मापता है। ठीक है, सिट एंड रीच टेस्ट क्या मापता है? Flexibility of low back and hamstring muscles को मेजर करता है। ठीक है, low back and hamstring muscles के लचीलापन को मापता है sit and reach test. Sit and reach test low back और हेमस्ट्रिंग मसल्स के लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी को मापता है, ये ध्यान में रखिएगा। And bent knee situps, bent knee जबकि AAHPERD youth fitness test जो छह आइटम्स है उसमें Straight knee sit-up है, यानी पैर को सीधा करके Sit-up करना। इसमें बेंट नी सिटअप्स है, यानी कि घुटने को मोड़ करके, पैर को मोड़ करके, यानी बे, बेंट करके नी को अपने घुटने को मोड़ करके Sit-up करना। ये क्या मापता है दोस्तों? ये इसका सीधा असर हमारे पेट के मांसपेशियों पर पड़ता है। यह abdominal muscles strength and endurance यानी पेट की मांसपेशियों की शक्ति और सहनशीलता को मापता है। नेक्स्ट है स्किन फोल्ड टेस्ट और बॉडी मास इंडेक्स, ये भी बॉडी कंपोजिशन को मापता है। तो दोस्तों ये था AAHPERD youth fitness test, जिसमें छह टेस्ट आइटम्स हैं, जिसमें से उन्नीस सौ अंठावन में पोल हंसिकर ने सात टेस्ट आइटम्स युवाओं के मोटर फिटनेस मापने के लिए बनाया। उसमें छिहत्तर में गाइजी रिफ और पोल हंसिकर ने संशोधन करके सॉफ्टबॉल थ्रो फॉर डिस्टेंस को हटा दिया और छह टेस्ट आइटम्स बचे और 1980 में AAHPERD ने हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस बनाया। तो दोस्तों इसमें से जितने भी क्वेश्चंस आ सकते हैं इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। और कौन क्या मेजर करता है ये मैंने तो आपको बता ही दिया, और इसकी डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको उतना ही पढ़ना है जितना आपके लिए ज़रूरत है। तो दोस्तों I hope कि AAHPERD youth fitness test के सभी टॉपिक्स आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नेक्स्ट टाइम नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।